हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel crazy designs. आज के इस photoshop tutorial में हम सीखेंगे हम किस तरह से अपने किसी भी इमेज को Antique Oil Paint Effect में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे कि इस इमेज को आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, बिफोर एंड आफ्टर। तो किन सेटिंग्स के साथ हम इसको अप्लाई कर सकते हैं, चलिए देखते हैं। इसके लिए आप कोई भी इमेज यूज़ कर सकते हैं। मैं फ़िलहाल ये वाला इमेज यूज़ कर रहा हूँ। अगर आपके इमेज की रेजोल्यूशन 150 dpi होगी तो आप सेम रिजल्ट्स हासिल कर सकते हैं। इमेज साइज़ और रेजोल्यूशन देखने के लिए आप अपने कीबोर्ड से control alt and I press कीजिए, या आप यहाँ से जाएंगे इमेज में और यूज़ कर सकते हैं इमेज साइज़। यहाँ इस डायलॉग बॉक्स में आप देख सकते हैं, यहाँ आपको विड्थ और हाइट यानी इमेज का साइज़ दिख रहा होगा और यहाँ आपको रेजोल्यूशन दिख रही है जो कि इस इमेज की 150 है। अगर आपके इमेज की कम हो तो आप इसको इंक्रीज़ कर सकते हैं। यहाँ से इंक्रीज़ करते वक्त आप यहाँ से रीसैम्पल में प्रिजर्व डिटेल 2.0 रखिएगा और यहाँ से ओके कर दीजिए। मेरा पहले से 150 रेजोल्यूशन के साथ है, मैं यहाँ से फ़िलहाल कैंसिल करता हूँ। इसके लिए हम एक और इमेज का यूज़ करेंगे। ये देखिए, मेरे पास पहले से ये ओपन है, क्रैकुलर टेक्सचर का ये इमेज है। इस इमेज का हम पैटर्न क्रिएट करेंगे। इसके लिए आप इस इमेज को ओपन कर लीजिए, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। इस इमेज को ओपन करने के बाद आप यहाँ से जाएंगे एडिट में और यहाँ से आप यूज़ कीजिए डिफाइन पैटर्न। यहाँ आप इसका कोई भी नाम रख सकते हैं। मैंने क्रैकुलर टेक्सचर के नाम से पहले से इसका नाम रखा हुआ है। आप इसको यहाँ से ओके कर दीजिए। आपका ये टेक्सचर क्रिएट हो चुका है। अब हम वापस अपने इमेज में आएंगे। यहाँ मेन फाइल में आने के बाद आप सबसे पहले यहाँ से एक न्यू लेयर ऐड कीजिए जो कि ब्लैंक लेयर होगी। ये देखिए, लेयर ऐड हो चुकी है। इसमें मुझे फोरग्राउंड कलर फिल करना है। मैं यहाँ से एक ऑल्ट बैक स्पेस प्रेस करूँगा तो मेरा फोरग्राउंड कलर इसमें फिल हो जाएगा। ये देखिए, ब्लैक कलर है मेरा फोरग्राउंड। ये मैं ऑल्ट बैक स्पेस प्रेस करता हूँ, इसमें फोरग्राउंड कलर फिल हो चुका है। इसके बाद आप इसी लेयर के इस ब्लैंक एरिया पे डबल क्लिक कीजिए और यहाँ से हम आ जाएंगे लेयर स्टाइल में। यहाँ आने के बाद आप ये देखिए पैटर्न ओवरले इस ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ इसकी कुछ वैल्यूज़ हैं जो कि बाय डिफ़ॉल्ट ही होंगी। ब्लेंडिंग मोड में हम नॉर्मल और ओपेसिटी इसकी 100% रखेंगे। पैटर्न आप देख सकते हैं उसने पहले से सिलेक्ट करके रखा हुआ जो हमने डिफाइन किया था। स्केल इसका हम 100% रखेंगे और इसके बाद आप यहाँ से ओके कर दीजिए। इस पैटर्न लेयर को फ़िलहाल के लिए हम हाइड कर देंगे और बैकग्राउंड लेयर को सिलेक्ट करने के बाद हम इसे कन्वर्ट करेंगे स्मार्ट ऑब्जेक्ट में। इसके लिए आप यहाँ पे क्लिक कीजिए और यहाँ से हम सिलेक्ट करेंगे कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट। आप देख सकते हैं हमारी लेयर स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट हो चुकी है। स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करने के बाद आप अपने कीबोर्ड से Z प्रेस कीजिए। आप यहाँ से भी जूम टूल सेलेक्ट कर सकते हैं। हमें इसको थोड़ा सा जूम करना है क्योंकि हमें साथ साथ इसका प्रीव्यू भी देखना है। ये देखिए, मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ और स्पेस बार प्रेस करते हुए आप इसको कहीं भी एडजस्ट कर लीजिए। मैं यहाँ रख लेता हूँ फ़िलहाल। इसके बाद हम यहाँ से जाएंगे फ़िल्टर में स्टाइल्स, और यहाँ से यूज़ कीजिए ऑयल पेंट। यहाँ ऑयल पेंट में आने के बाद इसकी कुछ वैल्यूज़ हैं, हम इनको देखेंगे। स्टाइलाइजेशन में हम इसको टू रखेंगे। क्लीन लाइंस में हम इसकी वैल्यूज़ को थोड़ा इंक्रीज़ करेंगे, यहाँ हम फाइव रखेंगे। स्केल को भी हम थोड़ा इंक्रीज़ करेंगे, हम यहाँ फोर कर देंगे। ब्रिस्टर डिटेल्स को हम यहाँ इंक्रीज़ करेंगे यानी फुल कर देंगे, इसको टेन रखेंगे। लाइटनिंग को आप चेक रखिएगा, 120 डिग्री इसका एंगल रखेंगे और शाइन को थोड़ा सा इंक्रीज़ करेंगे यानी हम इसको वन रखेंगे इसकी वैल्यू। आप देख सकते हैं, साथ साथ प्रीव्यू भी आपको दिख रहा होगा। आप अपने इमेज के मुताबिक इसको एडजस्ट कर सकते हैं। ये देखिए, अगर मैं इसको थोड़ा इंक्रीज़ करता हूँ तो आप रिजल्ट्स देख सकते हैं। आप अपने इमेज के मुताबिक इसको कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। मैं फ़िलहाल यहाँ टू ही रखूँगा और इसके बाद आप यहाँ से ओके कर दीजिए। नेक्स्ट स्टेप में हम इसको थोड़ा शार्प करेंगे। इसके लिए आप यहाँ से जाएंगे फ़िल्टर में, शार्पन, और यहाँ से आप यूज़ कीजिए अनशार्प मास्क। यहाँ आने के बाद आप इसकी अमाउंट को थोड़ा इंक्रीज़ कर देंगे यानी 85, 80 टू 85 रख लीजिए। मैं फ़िलहाल यहाँ 80 रख लेता हूँ। रेडियस को भी हम थोड़ा इंक्रीज़ करेंगे, मैं यहाँ टू रख लेता हूँ, टू पिक्सल्स। थ्रेशोल्ड हम इसका ज़ीरो ही रखेंगे। आप साथ साथ यहाँ प्रीव्यू भी देख सकते हैं। ये देखिए, यहाँ पर भी आप प्रीव्यू देख सकते हैं। ये वैल्यू रखने के बाद आप यहाँ से ओके कर दीजिए। इसके बाद आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल ज़ीरो प्रेस कीजिए। हम इसे फिट टू स्क्रीन देखेंगे। अब हम अपनी टॉप वाली लेयर को, जो कि क्रैकुलर लेयर थी, इसको सिलेक्ट करेंगे और इसको अनहाइड करेंगे। इसको सिलेक्ट करने के बाद हम इसका ब्लेंडिंग मोड चेंज करेंगे, लेकिन इससे पहले हमें इसको रेस्टराइज करना होगा। आप इस लेयर पर राइट क्लिक कीजिए और इसे रेस्टराइज लेयर स्टाइल कर दीजिए। इसके बाद हम इसका ब्लेंडिंग मोड चेंज करेंगे। आप इस नॉर्मल पर क्लिक कीजिए और यहाँ से हम यूज़ करेंगे मल्टीप्लाई। ब्लेंडिंग मोड चेंज करने के बाद हम इसकी ओपेसिटी को थोड़ा कम करेंगे। मैं यहाँ इसको 40 टू 45 रखूँगा। मैं फ़िलहाल 45% कर देता हूँ और यहाँ से आप एंटर कर दीजिए। इसके बाद हम इसके लेवल्स को बेहतर करेंगे। इसके लिए आप यहाँ से जाएंगे एडजस्टमेंट लेयर में और यहाँ से यूज़ कीजिए लेवल्स। यहाँ आने के बाद आप इसके इनपुट ब्लैक लेवल्स में यानी 12 टू 15 दे दीजिए। मैं फ़िलहाल यहाँ 12 दूंगा और इनपुट वाइट वैल्यू में हम यहाँ 230 के आसपास रखेंगे और इसके बाद आप यहाँ से इसको बंद कर दीजिए। नेक्स्ट स्टेप में हम फिर से जाएंगे यहाँ से एडजस्टमेंट लेयर में और इस बार हम यूज़ करेंगे फ़ोटो फिल्टर। यहाँ फ़ोटो फिल्टर में आने के बाद इसका बाय डिफ़ॉल्ट कलर ऑरेंज यहाँ दिख रहा है, जो कि मेरे लिए ठीक है क्योंकि यहाँ पे ऑरेंज और रेड कलर काफ़ी यूज़ है, तो मैं इसके लिए ऑरेंज ही यूज़ करूँगा। इसकी डेंसिटी को आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैं इसको थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देता हूँ। ये देखिए, अगर मैं इसको ज़्यादा इंक्रीज़ करता हूँ तो आप रिजल्ट्स देख सकते हैं। आप अपने इमेज के मुताबिक इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैं फ़िलहाल इसको 50 टू 55 रखूँगा। मैं 55% रखता हूँ और इसके बाद आप यहाँ से इसको बंद कर दीजिए। अब आप देख सकते हैं हमारा Antique Oil Painting इफेक्ट दिखने लगा है। ये देखिए, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ।
इस तरह ये सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद आप भी अपने किसी भी इमेज पर Antique Oil Painting इफेक्ट दे सकते हैं। आई होप आपको आज का tutorial अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल को SCRIBE कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू tutorial के साथ। Thank you.